ताड़ी एक दवा होती है लेकिन इसमें सूरी की किर्णे पढ़ते ही नशा बन जाती है दोस्तो नमस्कार आप्टिमूम वीडियोज में एक बार फिर आपका स्वागत है मैं हूँ महेश चर्मा दोस्तो सूरी की किर्णे पढ़ते ही दवा नशे के रूप में परिवर्तित हो जाती है हम बात कर रहे हैं आदिवासियों के प्रियपे ताड़ी की इसके बनाने की प्रिकरिया भी सबसे अलग है शाम को करीब 40-50 फिट उचे पेड़ में छेत कर मटकी बंदी जाती है ताड़ के बुन बुन रस से सुबह मटकी भर जाती है इस रस को धूप में सुकाया जाता है जो धिरे धिरे नशीली ताड़ी के रूप में परिवर्तित हो जाती है जबकि ताड़ी ताड़ी दवा का काम करती है इसमें नशा नहीं होता है ताड़ का पेड करीब 25 साल में ताड़ी देने लायक तयार हो जाता है इसलिए कहा जाता है कि बाप ताड़ी के पेड़ को लगाता है और बेटा उससे ताड़ी निकाल कर पैसे कमाता है ताड के पेड भी दो तरह के होते हैं, एक बांजे जिसमें फल नहीं होता है, दूसरी फल वाली जिसे फलनियां कहते हैं, इसमें सबसे अच्छी बांजे की ताड़ी मनी जाती है शुबह ताजी ताडी का उपयोग दवा के रूप में किया जाता है। इसके सेवन से पेट की बिमारीयां दुरूती हैं या पत्री को गलाने का काम करती है, अर्थात किड्णी की बिमारीयों में भी लावदायक होती है। सुबह पेड़ से ताड़ी उतार कर धूप में रख दी जाती है जिसमें वा नशा के रूप में परिवर्टित हो जाती है इस ताड़ी का सेवन धार जाबुआ अली राजापुर जिले आदिवासी अंचल में सुख दूप के आयोजन में भोतायत से होता है खुले में भी केन में 10 रुपे गिलास बिखती है ताड़ी अली राजपुर जिले के उमराली में ताड़ी की मंडी लगती है यहां बड़े पेमाने पर ताड़ी का कारोबार किया जाता है तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी इसे लाइक और शियर करना ना भूले और आगे भी इस त क्वेकर ले अप्लेग स्क्वेकरली आपे!